नमस्कार दोस्तों, Friendship with maths चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग एक्सरसाइज 14 बी का क्वेश्चन नंबर 40 से करने जा रहे हैं। तो ये 40 नंबर क्वेश्चन हम लोग ये दिया गया है, इसको इंटीग्रेट करना है। देखिए linear upon root under quadratic है, तो हम लोग प्रोसेस का जो प्रीवियस क्वेश्चन में देखे थे 39 में सेम ही है। यहाँ पर लेट कर लेंगे कि numerator equal to a into d by d x of denominator without root का प्लस बी, ठीक है। अब देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा x plus two equal to a into इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये हो जाएगा two x plus two plus b हो जाएगा। इसको इक्वेशन हम लोग वन लेट कर लिए, ठीक है। अब देखिए इसे आगे इसको सॉल्व करें तो x plus two equal to हो जाएगा two a x plus two a plus b, ठीक है। तो हम लोग कंपेयर करेंगे, लिखेंगे by comparing the coefficient of x and constant term, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे x का कोएफिशिएंट यहाँ पे कितना है, टू ए है, यहाँ पे कितना है, नहीं कुछ है, तो यहाँ पे क्या है, वन है, ठीक है। तो देखिए तो हम लोगों को हो जाएगा कितना, टू ए इक्वल टू कितना हो गया, वन। तो ए का वैल्यू हम लोगों को निकल गया वन अपॉन टू, ठीक है। और हम लोगों को जो कांस्टेंट टर्म है तो यह two a plus b equal to कितना है, टू है, ये ना है कांस्टेंट टर्म। तो देखिए एंड ये two a plus b equal to two है, तो यहाँ पे ए का वैल्यू पुट कर देंगे one upon two plus b equal to हो जाएगा टू, ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ बचा वन, तो ये हो गया one plus b equal to हो जाएगा टू, तो बी का वैल्यू हो जाएगा टू माइनस वन, तो बी का वैल्यू कितना आ गया हम लोगों को, वन आ गया, ठीक है। अब ए और बी का वैल्यू हम लोग फाइंड कर लिए हैं, इसका लिखेंगे हम लोग नाउ आवर क्वेश्चन बिकम्स। देखिए हम लोग क्वेश्चन क्या चेंज हो गया, तो इंटीग्रेट हम लोग को करना था कितना, x plus two upon root under x square plus two x minus one with d x, ये चेंज हो गया। देखिए एक्स प्लस टू को हम लोग कितना लिख सकते हैं, देखिए एक्स प्लस टू को हम लोग लिख सकते हैं a into two x plus two plus b लिख सकते हैं, इसको चेंज कर देंगे इसमें, तो ये हो गया हम लोगों को ए इंटू ये two x plus two plus b upon में root under X square plus two x minus one with d x ठीक है? अब क्या करेंगे हम लोग ए एंड बी का वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे, ठीक है? तो देखिए, यहाँ पे ए का वैल्यू हम लोगों को आया था वन अपॉइंट टू ये हो गया two x plus two plus b का वैल्यू वन है अपॉन रूट अंडर ये x square plus two x minus one with d x और इसको क्या करेंगे अलग अलग इसको हम लोग सेपरेट कर देंगे, ठीक है? तो देखिए ये हो जाएगा हम लोगों को, ये वन अपॉइंट टू टाइम्स ये two x plus two upon root under x square plus two x minus one with d x plus ये हो जाएगा हम लोगों को one yes one into d x क्या हो जाएगा? डी एक्स ही हो जाएगा। इसको देखिए डी एक्स ही लिख देते हैं upon root under x square plus two x minus one इतना आ गया। अब देखिए यहाँ पे कांस्टेंट है, हम लोग उस कांस्टेंट को क्या करेंगे, बाहर कर लेंगे। तो हो गया वन अपॉइंट टू, ये हो गया two x plus two upon root under x square plus two x minus one plus ये डी एक्स हो जाएगा। ये हो जाएगा हम लोग को d x upon root under x square plus two x minus one, ठीक है, विथ ये तो डी एक्स तो हो ही गया। तो यहाँ पे देखिए दो टर्म है हम लोगों को, इसको हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे I one late कर लेंगे और ये क्या है आई टू है, ठीक है। तो हम लोग वैल्यू किसका निकालना I one plus I two का, क्योंकि देखिए ये तो I one है, बीच में साइन किसका प्लस टू प्लस का है, तो हम लोग का वैल्यू निकालना I one plus I two का, दोनों को ऐड कर देंगे, फाइनल में क्या हो जाएगा आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, I one का वैल्यू हम लोग क्या करते हैं निकालते हैं। देखिए तो जो पहला पार्ट जो होता है वो क्या होता है सब्स्टिट्यूशन पे होता है, तो लिखेंगे हम लोग यहाँ पे फ्रॉम I one, ठीक है। तो देखिए इसको लेट कर लेंगे यहाँ पे टी इसको लेट कर लेंगे, तो टी इक्वल टू पुट करेंगे यहाँ पे, put t equal to x square plus two x minus one, तो एक्स के रिस्पेक्ट डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हो जाएगा d t upon d x equal to two x plus two हो जाएगा। अब इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये हो जाएगा हम लोगों को कितना, ये two x plus two d x equal to क्या हो जाएगा डी टी हो जाएगा, ठीक है। इसमें हम लोग ये पुट कर देंगे वन अपॉइंट टू ये two x plus two d x को हम लोग क्या लिख सकते हैं? D t upon root under t. इसका इंटीग्रेट करने दिया हो जाएगा one upon two d t upon root t का क्या होता है? इंटीग्रेशन टू रूट टी होता है, कैंसिल हो जाएगा। तो फाइनली हो गया रूट अंडर टी। तो रूट अंडर टी, टी का वैल्यू क्या हो गया? एक्स स्क्वायर प्लस ये टू एक्स माइनस वन। तो ये हम लोगों को I one का इंटीग्रेशन हम लोगों को इतना आ गया है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस बाद आई टू को सॉल्व करेंगे, फिर ऐड कर देंगे दोनों का, तो वही हम लोगों का रिक्वायर्ड आंसर हो गया, ठीक है। अब देखिए हम लोग आई टू को कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए आई टू का वैल्यू हम लोग ये है, इसको तो हम लोग कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड से सॉल्व कर लेंगे इसको। तो देखिए ये हो जाएगा हम लोगों को d x upon root under x square को हम लोग एक्स का स्क्वायर लिख दिए, प्लस टू इंटू ए कितना एक्स है इंटू बी, बी क्या हो जाएगा जो एक्स का कॉफिशिएंट है उसका हाफ, तो एक्स का कॉफिशिएंट कितना है टू है, तो टू का हाफ कितना हो जाएगा वन प्लस ये वन का स्क्वायर माइनस सेम रहेगा यहाँ पे। देखिए बी स्क्वायर जो रहेगा ना उसको हम लोग क्या करेंगे माइनस में उसी चीज़ को लिखते हैं, फिर क्या हो गया कांस्टेंट हो गया। फिर से देखिए यहाँ पे ए स्क्वायर यानी एक्स का स्क्वायर ए स्क्वायर हो जाएगा plus two into a, a की जगह पर तो एक्स ही रहेगा, बी, बी क्या होता है एक्स का जो कॉफिशिएंट रहेगा उसका हाफ, टू का एक्स का कॉफिशिएंट कितना है यहाँ पे टू है, तो टू का हाफ कितना हो गया वन प्लस बी स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर माइनस इसी को हम लोग कॉपी करते हैं, फिर ये कांस्टेंट जो रहता है इसमें। अब देखिए ये हो जाएगा हम लोगों को d x upon root under, देखिए यहाँ पे ये a square plus two a b plus b square क्या हो जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हम लोगों को एक्स प्लस ये वन का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। साथ में ये हो गया minus one minus one, finally हो गया ये d x upon root under x plus one का होल स्क्वायर माइनस टू, ठीक है। अब देखिए इससे आगे इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा d x upon root under x plus one का whole square minus root two का होल स्क्वायर, क्योंकि टू तो परफेक्ट स्क्वायर है नहीं। अब देखिए यहाँ पे ये हम लोगों का क्या है वेरिएबल है, ये हो गया एक्स, ये क्या है ए, ये d x upon root under x square minus a square पे आ गया। इसका फॉर्मूला हो जाएगा लॉग मॉड एक्स के जगह पे x plus one plus root under x square minus a square, यानी कि एक्स प्लस वन का whole square minus root two का होल स्क्वायर प्लस सी।
अब इस साइड को सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा लॉग मॉड में x plus one plus root under. देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, तो यही हम लोगों का क्वेश्चन आ जाएगा यहाँ पे। इसी को ना ब्रेक किया दिया है, तो इसके जगह इसके जगह हम लोग क्या करेंगे, इसको लिख देंगे यहाँ पे। ये हो जाएगा हम लोगों को x square plus two x minus one plus c, ठीक है। तो यही आई टू का हम लोगों को आई टू का हम लोग आंसर आ गया, ठीक है। अब देखिए हम लोगों को जो रिक्वायर्ड आंसर हो गया तो हम लोग क्या हो जाएगा I one plus I two. तो I one का वैल्यू हम लोग कितना आया था, I one का वैल्यू हम लोग का आया था x square plus two x minus one plus I two का वैल्यू तो यहाँ जस्ट आया है लॉग मॉड में x plus one plus root under x square plus two x minus one plus c. ये इसका रिक्वायर्ड आंसर हो गया। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कहीं डाउट हो दोस्तों तो कमेंट के जरिए।